देश हित की बात, मातृभूमि न्यूज के साथ।
भाजपा पार्षद व भाजपा महिला मंडल अध्यक्ष का पति अवैध स्मैक के साथ गिरफ्तार। कांग्रेस पार्षदों ने की भाजपा पार्षद के इस्तीफे की मांग। नशे का व्यापार करने की की कड़ी निंदा। छबड़ा कांग्रेस पार्षदों की एक बैठक मंगलवार को एक निजी कार्यालय पर नेता प्रतिपक्ष उमर मियां की अध्यक्षता में संपन्न हुई। पार्षद प्रतिनिधि अजय तेजस्वी के अनुसार बैठक में भाजपा महिला मोर्चा की मंडल अध्यक्ष व पार्षद हंस कंवर के पति वीरेंद्र सिंह उर्फ बबलू के साथ ग्राम स्मैक में गिरफ्तार होने पर चिंता जताते हुए निंदा की गई एवं एक जनप्रतिनिधि के पति द्वारा शहर के युवाओं को नशे में झोंकने का कार्य निंदनीय बताते हुए पार्षदगणों द्वारा भर्त्सना की गई, साथ ही पार्षद से इस्तीफे की मांग की गई। स्कॉटलैंड पर भारत की धमाकेदार जीत। अब भारत की उम्मीदें अफगानिस्तान मैच पर। भारत ने शुक्रवार को बेहतरीन खेल का प्रदर्शन करते हुए टी बीस विश्व कप के मैच में स्कॉटलैंड को आठ विकेट से हराकर सेमीफाइनल में प्रवेश की उम्मीदें बरकरार रखी है। पूरा मैच चौबीस एक ओवर तक चला। भारत ने पहले स्कॉटलैंड को सत्रह चार ओवर में पिचासी रन पर आउट कर दिया और उसके बाद छह दशमलव तीन ओवर में ही मैच जीत लिया। सेमीफाइनल में पहुंचने की भारत की उम्मीदें अफगानिस्तान पर टिकी है, जिसे रविवार को न्यूजीलैंड से खेलना है। न्यूजीलैंड की जीत से भारत टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगा। देश में कोविड 19 के दस हजार नौ सौ उनतीस नए मामले, पिछले 24 घंटे में तीन सौ बानवे मरीजों की मौत। भारत में शनिवार को कोविड 19 के दस हजार नौ सौ उनतीस नए मामले सामने आने के बाद देश में संक्रमितों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ तैंतालीस लाख चौवालीस हजार छह सौ तिरासी हो गई। वहीं संक्रमण से तीन सौ बानवे और लोगों की मौत के बाद मृतक संख्या बढ़कर चार लाख साठ हजार दो सौ पैंसठ हो गई। दीपावली के पटाखों से बिगड़ा जयपुर का प्रदूषण स्तर। दीपावली के पटाखों से जयपुर का पर्यावरण बुरी तरह बिगड़ गया है। राजधानी जयपुर में प्रदूषण का स्तर खतरे के निशान के पार पहुंच गया है। जयपुर के सी स्कीम क्षेत्र में सर्वाधिक प्रदूषण दर्ज किया गया है, जिसमें सी स्कीम में एक्यूआई 308 तो वहीं सेठी कॉलोनी में 304, शास्त्री नगर में एक्यूआई 306 पर रहा। दिवाली भले ही ग्रीन पटाखों से सजी रही हो, लेकिन फिर भी राजधानी का प्रदूषण स्तर काफी बढ़ गया है। रात भर हो रही आतिशबाजी से सुबह आसमान में धुआं धुआं नजर आया, जिसका असर अभी तक आसमान में साफ नजर आ रहा है। शहर में बढ़ते प्रदूषण के स्तर को देखते हुए डॉक्टर्स ने अस्थमा के मरीजों को सतर्क रहने की सलाह दी है। साथ ही लोगों को आंखों में जलन, सांस फूलना, सिर दर्द जैसी बीमारियों का भी सामना करना पड़ रहा है। छबड़ा से हिमांशु शर्मा की रिपोर्ट।